तो जब से सोनाक्षी की शादी मीडिया में आई है तब से ही पूरे का पूरा सिना परिवार कंट्रोवर्सी में गिरा नजर आ रहा है पूरे सिना परिवार को लेकर तरह तरह की बाते हो रही है जहां एक तरफ सोनाक्षी को ट्रोल किया गया कि वो शादी कर रही है और परिवार को ये बात मीडिया से पता चल रही है वहीं जब भाई लाव सिना से शादी में ना आने का कारण पूछा गया तो उन्होंने जो वज़ा बताई वो बेहच चौकाने वाली थी इसी के साथ उन्होंने ये एलान भी कर दिया कि इस शादी से उनका कोई लेना देना नहीं और वो आगे ना ही सोनाक्षी से और ना ही उसके सस्वराल से कोई भी रिष्टा रखना पसंद करेंगी अब इसी बीच एक ऐसी खबर सामने आ रही है जो बेहच चौकाने वाली है जहां उस शक्स को लेकर खुलासा हुए जो पूरे सिना परिवार का तमाशा बना रहा है शत्रुगन के घर रामायन में महापारत करवा रहा है जो कहने को तो सिना परिवार का सबसे बड़ा विहतैशी है वैल विशर है लेकिन वही पूरे परिवार को बदनाम करा रहा है तो कौन है आखिर ये शक्स शत्रुगन सिना ने किसकी तरफ किया है इशारा आपको दिखाते हैं बताते हैं सब आप भी इस खबर को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर कर अपना प्यार और सपोर्ट दिखाएं और कमेंट में इसे लेकर आप भी अपनी बात अपनी राये जरूर रखें चैनल के साथ जुड़कर चैनल को सब्सक्राइब कर हमारी आवास बने तो सोनाक्षी की शादी को लेकर शत्रगन सिना और उनके परिवार की बहुत सारी चर्चा रही मीडिया में ये भी कहा गया कि शत्रगन सिना बेटी की शादी से खुश नहीं है इस बात का भी खुलासा हो गया कि सोनाक्षी के भाई भी इस शादी में शामिल नहीं हुए लेकिन अब फाइनली अपने परिवार को लेकर मीडिया में जो बाते चल रही है इस पर शत्रुगन सिना ने रियक किया है और ये भी कहा है कि उनके परिवार के बारे में जो शक्स बाते पहला रहा है वो शक्स कौन है इसकी जानकारी शत्रुगन सिना को है शत्रुगन सिना जो रिसेंट्ली हॉस्पिटल से डिस्चारज हुए है उन्होंने डिस्चार्ज होने के बाद मीडिया से बात करते हुए कहा मुझे पता है मेरे परिवार के बारे में ये बाते कौन कर रहा है मुझे ये भी पता है कि मेरी सरजरी के बारे में तक मीडिया में बाते आई सरजरी के बारे में तो मैं इतना ही कहूंगा कि खामोश। क्योंकि मेरी सर्जरी हुई है और मुझे ही नहीं मालूम। और जहां तक बात है उस शक्स की जो शक्स मेरे परिवार को लेकर मीडिया में बाते कर रहा है तो उसके बारे में भी मैं ज्यादा कुछ नहीं कहूंगा। क्योंकि वो एक वैल विशर है और वो हाम नहीं पहुंचा रहा है शत्रगन सिना ने कहा कि मेरे उम्र 60 की हो गई है और अब शरीर उतना एक्टिव नहीं रहता है पहले मैं इलेक्शन केमपेंड में बिजी था और इसके बाद मेरी बेटी की शादी इन सब चीजों की बीच मे मैं आराम नहीं कर पाया अब वो टाइम नहीं रहा कि मैं तीन तीन शिफ्ट में काम करूं अब मुझे आराम की जरूरत है थोड़ा स्लो डाउन करने की जरूरत है कुछ इस तरह से शत्रगन सिना ने बात कई है उन्हें पूरी जानकारी है कि परिवार को लेकर मीडिया में कई बाते चल रही हैं लेकिन वो चुप इसलिए है क्योंकि जो शक्स ये बाते फैला रहा है वो उनका वैल विशर है अब शत्रगन सिना की इस बात को सुनकर लोगों को लग रहा है कि कहीं ये वैल विशर सल्मान खान तो नहीं क्योंकि सोनक्षी की शादी में और करियर मे चुल्मान का बहुत बड़ा हाथ है जहां सोनक्षी को फिल्म इंडस्ट्री में लाँच सल्मान खान ने किया वहीं जहीर को भी इंडस्ट्री में लाँच सल्मान खान नहीं किया और तो और सल्मान के जरीए ही ये दोनों मिले हैं चुल्मान दद्दू ये शादी अटेंड करने भी पहुंचे थे सोनक्षी और जहिर को आश्रवात देने तो ऐसे में लोगों का मानना है कि कहीं वो वेल विशर सल्मानी तो नहीं इतना ही नहीं आपको बता दें कि यह बाते तो यहां तक कई जारी हैं सल्मान ने जहीर के पिता से कुछ वक्त पहले आर्थिक मदद ली थी यानि बड़ा कर्जा लिया था और वो कर्जा चुकाने के एवस में सल्मान नहीं यह रिश्टा यह शादी करवाई हैं तो आपको क्या लगते हैं क्या चुल्मान की वज़े से शत्रगन के गर रामयर में महा भारत हो रही है क्या वो वेल विशर सल्मानी हैं आप क्या सोचते हैं कमिंट मैसे लेकर आप भी अपनी बात अपनी राइज जरूर रखें वीडियो को जादा से जादा लाइक और शेयर कर अपना प्यार और सपोर्ट भी जरूर दिखाएं तो सोनाक्षी सिना ने अपनी शादी के साथ पूरे सिना परिवार का तमाशा बना रखा है जी हाँ, सबसे पहले परिवार का इस शादी के बारे में कुछ भी पता उने से इंकार करना यहाँ तक कि सोनाक्षी के पिता शत्रूगन सिना ने कहा कि उन्हें इस शादी के बारे में मीडिया से पता चला है वहीं शादी में सोनाक्षी के भाई लव सिना शामिल नहीं हुए जिस वज़े से कई सवाल उठे और आखिरकर लव सिना ने हाली में इस पर खुलासा किया और साप साप दो टूक शब्दों में कह दिया कि इस शादी से उनका कोई लेना देना नहीं है और अब वो आगे से नहीं सोनाक्षी से कोई रिष्टा रखेंगे और नहीं सोनाक्षी के ससुराल से यहां तक कि सोनाक्षी के ससुरालियों पर कहीं न कहीं लव सिना ने जमकर वार भी किया खास कर सोनाक्षी के ससुर पर तो अब सोनक्षी के इस तमाशे को खत्म करने के बज़ाए लव सिना से माफी माँगने के या परसनली जाकर उनसे मिलने के बज़ाए सोशल मीडिया पर उन्हें मुटोर जवाब दिया है जिसे देखकर पैंस सोनक्षी से और ज्यद्धा नाराज हो गए है तो आखिर सोनाक्षी ने ऐसा क्या कर दिया किस तरह भाई लफ सिना को दिया मूतोर जवाब और सोनाक्षी की इस हरकत पर पैंस का क्या कहना है आपको दिखाते हैं बताते हैं सब आप भी इस खबर को ज्यादा से ज्यादा लाइक को शेयर कर अपना प्यार और सपोर्ट दिखाएं और कमेंट में इसलेकर आप भी अपनी बात अपनी राइस जरूर रखें चैनल के साथ जुड़कर चैनल को सबस्क्राइब कर हमारी आवास बने तो हाली में सोनक्षी के भाई लव सिना ने सोशल मीडिया पर खुलासा करी दिया कि क्यों वो अपनी इकलौती बेहन के शादी में नहीं पहुँचे और किस बात से नाराज़ की थी लव सिना ने शेयर किया कि कैसे सोनक्षी के ससुराल वालों की अस्ति जानकारी उन्हें नहीं थी और बहुत सारी चीजें छिपाई गई लव सिना ने ये साफ साफ शब्दों में कहा कि वो इस तरह के लोगों से कोई रिष्टा नहीं रखेंगे लव सिना ने कहा कि सोनाक्षी ने भी अपनी शादी की नियूस अचानक से ब्रेक की परिवार वालों से ना पूछा और ना ही शादी की प्लैनिंग में कहीं शामिल किया लव सिना ने कहा कि मैंने जो किया वो सही किया जहां एक तरफ लव सिना के इस खुलासे से सबी शौक्ट हैं कि कैसे भाई बैन के बीच इतना बड़ा जगड़ा है कि भाई अपनी बैन की शादी में ही नहीं गया लव सिना ने मीडिया में नाराजगी शेयर की उसके बाद उमीद की जा रहे थी कि सोनाकशी अपने भाई से मिलेगी और उसके साथ जो गिले शुक्ट हैं वो दूर करेगी क्यूंकि वो आखर बच्पंत से अभी तक साथ में रहे हैं लेकिन सोनाक्षी की सोशल मीडिया पोस्ट से पता चलता है कि सोनाक्षी ने तो अपने भाई की नाराज़की को जरा सा भी भाव नहीं दिया और भाई को दुख पहुँचाने के लिए जान बूज कर कुछ ऐसी तस्वीर शेयर की है Actually सोनाक्षी सिना ने अपने पती जहीर के साथ quality time बिताते हैं कुछ romantic pictures शेयर की है सोनाक्षी के इन pictures को देखकर लोग बस यही कह रहे हैं कि भाई की नाराज़की में सोनाक्षी ने ये pictures डालकर लड़ाई को और बढ़ावा दिया है आग में घी डालने का काम किया है सोनाक्षी को अपने भाई से बात करनी चाहिए और परिवार का जो जगड़ा है उसे खत्म कर देना चाहिए इधर बात करें शत्रुगन सिना की तो उन्होंने भी बेटे लव की बात पर कुछ react नहीं किया अपनी इधर बचाने के लिए सोशल मीडिया पर एक पोस्ट की जिसमें उन्होंने कहा जो कुछ भी कंट्रोवर्सी चल रही है जो भी बाते चल रही है मुझे उनसे कोई फर्क नी परता मैं सभी को धन्यवाद देना चाहूंगा मेरी बेटी और जहीर का जो कपल है वो दुनिया का बेस्ट कपल है सोनाक्षी और शत्वण सिना की ये पोस्ट सोशल मीडिया पर वाइरल हो रही है और लोग कह रहे हैं कि लव सिना ने स्टेंड तो लिया लेकिन पिता बेटी की इज़त रखने के लिए सोनाक्षी की सपोर्ट में है ऐसे में जब लव को परिवार से सपोर्ट नहीं मिला तो उन्होंने सोशल मीडिया और मीडिया का सारा लेकर अपना दुख, अपना दर्द लोगों के साथ शेर किया तो सिना परिवार के इस जगड़े और कंट्रोवर्सी पर आपका क्या कहन है क्या सोनाक्षी को अपने भाई से मिलकर ये कंट्रोवर्सी खत्म नहीं करनी चाहिए या सोनाक्षी ने जो कुछ भी किया वो आपको लगता है कि सही किया आप सोनक्षी के इस बरताओं को लेकर क्या सोचते हैं? कमेंट में इसे लेकर आप भी अपनी बत अपनी रहे ज़रूर रखें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कर अपना प्यार और सुपोर्ट भी ज़रूर दिखाएं ज़्यर इकबार सोनक्षी सिना का अपैर चुल्मान दद्दू नहीं कराया सोनक्षी सिना चुल्मान दद्दू की फेबरेट चेली है और ज़्यर इकबार चुल्मान दद्दू के दोस्त का बेटा है इसलिए चुल्मान धद्दु ने सोचा कि घर का माल घर में ही रहना चाहिए बाहर नहीं जाना चाहिए और दोस्त के बेटे से अपैर कराकर शादी कराने में मदद की चुल्मान खान ने इससे पहले सोनक्षी सनक को बंटी सजदे की जोली में डाला था लेकिन बंटी सजदे चालाग था हाथ साप करके मलाई खाक के शादी नहीं की सोनक्षी का रिष्टा शादी तक नहीं पहुँच पाया सोनक्षी सिंगल हो गई